नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं civil engineering support. दोस्तों, आपको पता ही है कि मैं आपके लिए रोज़ाना कम से कम एक वीडियो हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड अपने चैनल पे डालता हूं, जिसको देख करके बहुत से लोग उसको अपने घर में इम्प्लीमेंट करवाते हैं। क्योंकि सबका सपना होता है दोस्तों कि उनका जो घर रहे वो टेक्निकली साउंड हो, मतलब कि बहुत ही स्ट्रांग हो और साथ ही साथ देखने में भी बहुत ही खूबसूरत हो। लेकिन मेरा प्लस पॉइंट ये रहता है दोस्तों कि मैं घर को खूबसूरत बनाने के साथ-साथ उसे पॉकेट फ्रेंडली यानी कि कम खर्चे में कितना अच्छा से अच्छा डिजाइन आपको प्रोवाइड करवाई जाए, इस पे मेरा खासा ध्यान रहता है। दोस्तों, इसी कड़ी में आज का हमारा एक वीडियो है जिसमें आपको बताऊंगा कि बिल्कुल कम पैसे में, बिल्कुल कम खर्चे में खिड़की का बहुत ही अच्छा, बहुत ही सुंदर और ख़ास बात यह है कि ये डिज़ाइन बहुत ही लेटेस्ट है, मार्केट में बिल्कुल नया नया आया है। आप इस डिज़ाइन को सीख करके अपने घर में लगवा सकते हैं और आपका घर जो है वो आकर्षण का केंद्र बन सकता है। दोस्तों, चूंकि ये नया डिज़ाइन है और इसको बनाना आसान है, आपको कम खर्चे में बहुत अच्छा तारीफ अगर लेना है आपके घर के लिए तो ये वीडियो आपके लिए ही है। दोस्तों, खिड़की बनाने का शुरुआत सबसे पहले जब हमारा घर सिल लेवल पे पहुंचता है, सिल लेवल उस लेवल को बोलते हैं जहां से हमारा घर का खिड़की छूटना स्टार्ट होता है। दोस्तों, ये देखिए हमारे खिड़की लेवल पे जैसे है वहां पे एक आपको ढलाई दिख रहा होगा। चिंता मत कीजिए, एक एक ईंट का जानकारी मैं आपको दूंगा। ये जो ढलाई है लगभग चार इंच मोटा है, चार इंच मोटा आरसीसी करवानी है आपको, क्योंकि इसी पे जो है वो ईंटे का लोड भी रहेगा, तो इसमें रॉड भी दिलवाना है आपको। ये चार इंच मोटा ढलाई करवाना है। चौड़ाई की अगर बात कर लेते हैं तो हमारा दस इंच का दीवार है तो उसको पाँच इंच बाहर की तरफ निकाल करके पंद्रह इंच का ढलाई करवाना है, चूंकि इसी पे जो है वो पाँच इंच बाहर की तरफ ये दीवार जो है वो जोर आ जाएगा। अब बात करते हैं, अगर ढलाई हो गया है तो आपको इधर दिख रहा होगा कि पंद्रह इंच का दीवार है दोनों साइड में, जबकि हमारा एक्चुअल घर का दीवार जो है वो दस इंच का है। मतलब घर के दीवार से लगभग लगभग पाँच इंच बाहर की तरफ आपको ईंट निकलवाना है, कुछ इस तरह से जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है। दोस्तों, बहुत से लोग क्या करते हैं, मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि आप इसमें एक्स्ट्रा क्या कर सकते हैं। वीडियो पे बने रहिए और कहां से हमारा वीडियो देख रहे हैं, आप कौन सा स्थान से बिलोंग करते हैं वो भी कमेंट बॉक्स में बताइए। ये जो हमारा लिंटल है, ये जो हमारा टाई बीम है, यहाँ पे जो है वो आप देखेंगे कि बहुत से लोग क्या करते हैं कि जितना ईंटा निकला हुआ है, मतलब पाँच इंच बाहर ईंटा निकला हुआ है, तो ऊपर में भी पाँच इंच निकाल के ही लिंटल को या टाई बीम को, आप अगर कुछ लिंटल और टाई बीम दोनों अलग-अलग होता है, इसलिए मैं दोनों चीज़ बोल रहा हूँ। तो आप लिंटल लेवल पे क्या करते हैं कि पाँच इंच बाहर निकाल के जो है वो ढलाई करवा सकते हैं, कुछ इस तरह से ढलाई करवा सकते हैं, आपका box design तैयार हो जाएगा। लेकिन चूंकि आप अगर मेरे वीडियो पे आए हैं तो कुछ एक्स्ट्रा लेकर के जाइए दोस्तों। मैं चाहता हूं कि सब लोग जो कर रहे हैं उससे थोड़ा सा हम लोग हट के करें, क्योंकि अगर घर आपका डिफरेंट रहेगा तो उसे ज़्यादा लोग नज़र में लाएंगे और बहुत ज़्यादा आपकी तारीफ करेंगे, चूँकि आपका घर कुछ हटके होगा। दोस्तों आप क्या कर सकते हैं कि ये जो लेवल है पाँच इंच बाहर जो आया था उसको और दस इंच बाहर की तरफ कुछ इस तरह से स्टेप वाला डिजाइन आप जो है वो दे सकते हैं। स्टेप वाला डिजाइन देना बहुत ही आसान है दोस्तों। आप थर्मोकोल का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो गड्ढा आपको दिख रहा है ना किनारे में, इसको थर्मोकोल से ही बनाया जाता है। दोस्तों थर्मोकोल लगा करके ढलाई कर दीजिएगा, सेंटरिंग खोलिएगा तो आपको इस तरह का जो है वो मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों एक चीज़ का आप ध्यान रखेंगे कि आपका जो ढलाई होगा, कास्टिंग होगा, उसको कम से कम सात दिन बाद ही आपको इससे पटरा हटवाना है। बहुत से जो मिस्त्री रहते हैं या फिर जो ठेकेदार रहते हैं वो जल्दबाजी करने का कोशिश करते हैं, लेकिन सात दिन से पहले किसी भी छज्जे का पटरा आपको नहीं खुलवाना है दोस्तों, ये आपके लिए नुकसानदेह होगा। मिस्त्री का क्या है, वो तो घर बनाएंगे चले जाएंगे, लेकिन भुगतना तो आपको पड़ेगा। तो सात दिन इसको रहने दीजिएगा। दोस्तों आप देख करके बताइए मुझे कि इतना दूर से, जब दूर से कोई देखेगा रोड से, तो आपका घर का ये जो लुक है ये किस तरह का दिख रहा है, आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। दोस्तों यकीन मानिए ये बनवाने में जितना आसान है उतना ही पॉकेट फ्रेंडली भी है। बहुत ही कम खर्चे में आपको इस डिज़ाइन को अपने घर पे बनवा सकते हैं। साथ ही साथ इसमें लेबर कॉस्ट भी बहुत ही कम आता है, चूँकि इसको बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। बहुत कलाकार मिस्त्री की भी इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती है, कोई नॉर्मल मिस्त्री भी इसको बना सकता है। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद दोस्तों।